9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। और देखिए, इस तरह का कभी कोई दिवस मनाया जाता है तो उसके बारे में आप लोगों के पास एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि इस तरह के दिवस से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, चाहे आप लोग स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो या सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, या आप देखिए कि आप लोग वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें आपका सेंट्रल लेवल के तमाम SSC, Bank, Railway के एग्जाम होते रहते हैं। स्टेट में भी आप देखते हैं कि शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, पुलिस कांस्टेबल के लिए होता रहता है, एसआई दरोगा के लिए, पटवारी के लिए, इस तरह के अनेकों एग्जाम होते हैं। और देखिए, कोई भी दिवस मनाया जाता है तो वो कभी तो शुरू हुआ होगा, कोई कारण तो रहा होगा, तो उस कारण को आप लोग याद रखा करिएगा। फिर वर्तमान में इसे मनाने का उद्देश्य क्या है, उस उद्देश्य को आप लोग याद रखा करिएगा। और फिर इस साल की थीम क्या रखी गई है, सब्जेक्ट क्या रखा गया है, उस पर भी आप लोग एक सामान्य जानकारी रखा करिएगा। और फिर एक बात और याद रखिए, कहाँ ये सम्मेलन आयोजित हो रहा है उसके बारे में भी याद रखा करिएगा। और प्रवासी भारतीय दिवस को मनाने की बात हो तो आप सभी जानते हैं कि गांधी, महात्मा गांधी साहब की वजह से हम लोग इसे मनाते हैं। आप सभी जानते होंगे कि 9 जनवरी का दिन था, 1915 था, जब दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी भारत आए थे। देखिए, यह है दक्षिण अफ्रीका, ये दक्षिणी महाद्वीप में दक्षिणी छोर पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसका क्षेत्रफल देखें तो 12,21,000, ये आप देखेंगे कि 37 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यहाँ की सरकार की बात करें तो संवैधानिक लोकतंत्र है। और राजधानी की बात करें तो प्रिटोरिया कार्यपालिका राजधानी है, ब्लोमफोंटेन यहाँ की न्यायिक राजधानी है, केप टाउन यहाँ की विधायक राजधानी है। और इससे लगे हुए देश अगर आपको देखना है तो नामीबिया हो गया, बोत्सवाना हो गया, और आप देखेंगे जिम्बाब्वे हो गया और मोजाम्बिक आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहीं से आप देखेंगे तो ये हमारा प्यारा भारत आपको देखने को मिलेगा। और ये सम्मेलन आपका इंदौर में हो रहा है। कहाँ हो रहा है? इंदौर में। तो भारत में आप लोग जाएंगे तो आपको बीच में मध्य प्रदेश देखने को मिल जाएगा। और इसकी स्थापना 1 नवंबर 1956 में हुई थी। और आप सभी जानते हैं कि भोपाल इसकी राजधानी है। और आपको मालूम होगा, क्या मालूम होगा कि ये 1 नवंबर सन 2000 में इसी से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बनाया गया था। पहले छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का ही हिस्सा हुआ करता था। तो यहीं का एक शहर है इंदौर, इंदौर में आयोजित हो रहा है सम्मेलन। और यहाँ विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें आप लोगों को मध्य प्रदेश में देखने को मिलेंगी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
चलिए अब कुछ पॉइंट और हैं। तो 9 जनवरी को पीबीडी मनाने के दिन के रूप में चुना गया था, क्योंकि इसी दिन वर्ष 1915 में महात्मा गांधी महान महान प्रवासी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, जिन्होंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया था और भारतीयों के जीवन को हमेशा के लिए बदल दिया था। और आप देखते हैं कि महात्मा गांधी की बात होती है तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी याद रखिएगा। 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में इनका जन्म हुआ था और आप सभी जानते हैं कि 30 जनवरी 1948 में नई दिल्ली में इनकी हत्या कर दी गई थी गोली मारकर, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और एक वकील थे, उपनिवेशवाद विरोधी थे, राजनीतिक नैतिकवादी थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से भी जुड़े रहे हैं। इनकी पत्नी का नाम कस्तूरबा गांधी था। तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए इनके बारे में। इतिहास में आपने पढ़ा होगा गांधी को। फिर आप देखेंगे 2003 से प्रवासी दिवस मनाने की शुरुआत हुई। इस डेट को आप लोग याद रखिए 2003 को। लेकिन 2015 में इसे संशोधित किया गया और हर दो वर्ष पर इसे मनाने का निर्णय किया गया। और यह तब एक विषय आधारित सम्मेलन था जिसे हर वर्ष अंतरिम अवधि के दौरान किया जाता था। 2003 में शुरू होता है, 2015 तक हर साल मनाया जाता था, लेकिन 2015 में संशोधन किया जाता है, अब हर दो साल में एक बार आयोजित होता है। पिछली बार आपने देखा होगा कि 2021 में हुआ था और 2021 के प्रवासी भारतीय सम्मेलन की भारतीय जो pravasi bharatiya divas है उसकी थीम क्या रखी गई थी? नई दिल्ली में आयोजित किया गया था और जिसका विषय था आत्मनिर्भर भारत में योगदान, प्रवासियों का योगदान। प्रवासी कहने का मतलब होता है जो आप देखिए किसी काम से अपनी एक जगह से जहां के वो निवासी हैं उनसे बाहर रहते हैं। कई लोग आप देखते हैं प्रवासी के तौर पर भारत से बाहर भी रहते हैं, राज्यों से किसी राज्य में आप देखते हैं कि काम करने के लिए जाते हैं, उन्हें भी प्रवासी कह देते हैं। और इस दिन सरकार प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार भी प्रदान करती है। और इस बार की अगर हम लोग थीम थीम की बात करें ना 2023 की, तो आप देखेंगे प्रवासी अमृतकाल में भारत की प्रगति के लिए भरोसेमंद भागीदार। इस बार की थीम भी आप लोग याद रखिएगा। क्या रखी गई है? प्रवासी अमृतकाल में भारत की प्रगति के लिए भरोसेमंद भागीदार, इस बार की थीम है। और यह एक अनिवासी भारतीय या भारतीय मूल के व्यक्ति और अनिवासी भारतीयों या भारतीय मूल के व्यक्तियों द्वारा स्थापित या संचालित एक संगठन संस्था को दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है और जिन्होंने विदेश में भार, भारत को बेहतर ढंग से समझने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है और भारत के कारणों और चिंताओं का मूर्त रूप से समर्थन करते हैं। और इस दिवन दिस दिन को मनाने के महत्व की बात करें तो यह प्रवासी भारतीय समुदाय को सरकार और देश के मूल लोगों के साथ जुड़ने के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और एक कन्वेंशन पूरी दुनिया के विभिन्न हिस्सों में रहने वाले भारतीय समुदाय के बीच नेटवर्किंग में बहुत उपयोगी है। उन्हें विभिन्न क्षेत्रों में अपने अनुभव साझा करने में सक्षम बनाते हैं। और आप देखते हैं कि कोई अगर व्यक्ति विदेश में रहकर काम कर रहा है, उसके बदले आप देखिए वहाँ से पैसा कमाता है और भारत में ही तो भेजता है, उसके लोग उसके अपने भारत में रह रहे होते हैं, तो उनका एक बड़ा योगदान रहता है। प्रवासी भारतीयों से संबंधित कुछ सरकार की तरफ से पहले चलाई गई हैं। इसमें प्रवासी कौशल विकास योजना, प्रवासी भारतीय कामगारों के कौशल विकास की प्रक्रिया को संस्थागत बनाना, प्रवासी बच्चों के लिए छात्रवृत्ति कार्यक्रम, स्नातक पाठ्यक्रम हेतु भारतीय मूल के व्यक्तियों और अनिवासी भारतीयों छात्रों को प्रतिवर्ष सौ छात्रवृत्तियां प्रदान की जाती हैं। भारत को जानो कार्यक्रम या भारतीय मूल के युवाओं आठ अठारह से तीस वर्ष को उनकी भारतीय मूल और समकालीन भारत से परिचित कराना। ई माइग्रेट सिस्टम, यह एक विदेशी नियोक्ता डेटाबेस है। यह कल्याण सुनिश्चित करता है कि प्रवासियों के शोषण को पर रोक लगाता है। और वाजरा यानी कि उन्नत संयुक्त अनुसंधान संकाय का दौरा योजना, यह एक रोटेशन कार्यक्रम को औपचारिक रूप देता है और जिसमें शीर्ष एन आई एन आर आई वैज्ञानिक, इंजीनियर, डॉक्टर, प्रबंधक और पेशेवर एक संक्षिप्त अवधि के लिए भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के संगठनों की सेवा करते हैं और अपनी विशेष विशेषज्ञता की सेवा देते हैं। तो एक शॉर्ट कहानी है ये pravasi bharatiya divas की और सम्मेलन की, ठीक है। तो याद रखिएगा इनके बारे में। अगर कोई क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो मुझे लगता है कि उसका आंसर देने की स्थिति में आप लोग पहुँच गए होंगे।